स्वागत है आपका अनऑफिशियल Karyalay के आज के इस Excel वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम कैसे किसी भी Fixed Deposit का Maturity Amount कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं Excel में। मैं आपको Fixed Deposit का Maturity Amount कैलकुलेट करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा step by step, तो इस वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें। आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर Subscribe करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक डमी डेटा ले लिया हुआ है जहाँ पर हमारे पास कुछ लोगों के नाम है, उन लोगों ने कितना FD अमाउंट या फिर कितना पैसा Fixed Deposit में जमा किया हुआ है उसकी वैल्यूज है, कितने साल के लिए उन्होंने FD कराई हुई है उसकी वैल्यू है हमारे पास कॉलम डी में, और उस FD का कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हमारे पास कॉलम ई में है। अब हम इस डेटा के बेसिस पे हर एक FD का Maturity Amount कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हम आ जाएंगे F3 में और यहाँ पर हम सुमित का जो FD है उसका Maturity Amount कैलकुलेट करेंगे। तो सुमित ने 2 लाख रुपए FD में जमा कराए हुए हैं 5 साल के लिए और 6% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर future value का formula ऐड करेंगे। तो future value का formula ऐड करने के लिए हम formula बार में आ जाएंगे। यहाँ पर इंसर्ट फंक्शन का ऑप्शन है, एफ एक्स लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक इंसर्ट फंक्शन का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर FV लिखेंगे और गो पर प्रेस कर देंगे तो हमारे पास future value का यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आ जाएगा। इसे सिलेक्ट करके ओके प्रेस करेंगे तो यहाँ पर FV का formula आ जाएगा और दो ब्रैकेट्स आ जाएंगे और ये इस तरह से एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा हमारे आर्ग्यूमेंट्स ऐड करने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर रेट पूछा हुआ है, तो रेट यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट को डिनोट करता है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 6 है तो हम इस सेल को सिलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है एन पर का। एन पर का मतलब यहाँ पर है कि हमने कितने साल के लिए FD कराई हुई है, तो नंबर ऑफ ईयर्स को हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट है PMT। PMT का मतलब ये होता है कि हम कितने पेमेंट्स करेंगे। तो यहाँ पर FD है तो यहाँ पर हमें हमारे मैच्योरिटी पीरियड के एंड में हमें यहाँ पर अपनी Maturity Amount मिलेगी। सो हम यहाँ पर कुछ पेमेंट नहीं कर रहे तो इसलिए हम PMT को ब्लैंक रखेंगे। PMT को हम नॉर्मली उन केसेस में ऐड करते हैं जहाँ पर हम पेमेंट कर रहे होते हैं, जैसे कि RD या फिर आपने कोई लोन लिया हुआ तो EMI कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पर आप EMI की वैल्यू डाल सकते हैं। तो FD में ये रेलेवेंट नहीं है, इसलिए इसे हम ब्लैंक रखेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है प्रेजेंट वैल्यू का। तो प्रेजेंट वैल्यू 2 लाख जो सुमित ने FD में जमा करवाई हुई है। टाइप को हम 0 रखेंगे यहाँ पर। तो आप यहाँ पर एंड में नीचे देख सकते हैं 2,67,000 हमारा Maturity Amount कैलकुलेट होकर यहाँ पर आ रहा है। तो हम सिंपली यहाँ पर ओके प्रेस करेंगे और यहाँ पर हमारी जो Maturity Amount है वो पॉपुलेट हो जाएगी। तो अगर हम 2 लाख रुपए 5 साल के लिए 6% इंटरेस्ट पे FD करा, जो हमारी Maturity Amount होगी वो होगी 2,67,645। अब इस सेम formula इस कंप्लीट कॉलम में अप्लाई करके हम बाकी सारी FDs की भी वैल्यूज कैलकुलेट कर लेंगे। तो कंप्लीट कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी प्रेस कर देंगे और सेम formula सब में अप्लाई हो जाएगा और सभी की Maturity Amount यहाँ पर कैलकुलेट होकर आ जाएगी। तो दोस्तों, ये थे कुछ सिंपल से स्टेप्स जिसे फॉलो करके आप FD की Maturity Amount कैलकुलेट कर सकते हैं Excel में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और इस वीडियो से कुछ नया सीखने मिला हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को जरूर Subscribe करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आप नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर देखना चाहेंगे। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल अनऑफिशियल Karyalay को एक्सप्लोर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.